Hello everyone, welcome back to BHU Pathshala. ये हमारा एंशिएंट हिस्ट्री का प्रैक्टिस सेट थ्री है। प्रैक्टिस सेट में हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं प्लस उनसे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को भी रिवाइज करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बोलना चाहूँगी, please do like and do share BHU Pathshala. Okay, then start करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? Who was the twenty third Jain Tirthankar? जो जैन धर्म के जो तेईसवें तीर्थंकर थे वे कौन थे? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ जो थे वो जैन धर्म के तेईसवें तीर्थंकर थे। प्लस इनसे रिलेटेड जो सिंबल थी वो किस चीज़ का सिंबल था? सर्प का, यानी कि स्नेक का। हम अपने अदर ऑप्शंस को भी देखते हैं। अदर ऑप्शंस में है महावीर। महावीर जो थे वो जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थंकर होते हैं, प्लस अंतिम तीर्थंकर भी होते हैं, और इनसे रिलेटेड जो सिंबल होती है वो सिंह का सिंबल होता है। ओके, नेक्स्ट में क्या है? ऋषभदेव। ऋषभदेव जो थे वो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर थे और इन्हें जैन धर्म का संस्थापक भी माना जाता है ऋषभदेव को। और इनसे रिलेटेड जो सिंबल थी वो किस चीज़ का सिंबल था? सांड का सिंबल। Then आता है नामी। नामी जो थे वो जैन धर्म के इक्कीसवें तीर्थंकर थे और इनसे रिलेटेड जो सिंबल था वो किस चीज़ का सिंबल था? नीलकमल का सिंबल। किस चीज़ का सिंबल? नीलकमल का। Then हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is the birth place of Mahavir? Mahavir का जन्म स्थल क्या है? सबसे पहले हम क्वेश्चन को करने से पहले महावीर से रिलेटेड कुछ फैक्ट्स को जानते हैं। महावीर जो है वो जैन धर्म के चौबीसवें और अंतिम तीर्थंकर थे। इनका जन्म जो होता है वो कब होता है? 540 बीसी में होता है, कुंडग्राम में, वैशाली के कुंडग्राम में होता है। वैशाली जो है बिहार में पड़ता है। इनके पिता का नाम जो होता है वो सिद्धार्थ होता है। इनके पिता का नाम क्या होता है? सिद्धार्थ, जो कि ये सॉरी यात्रिक कुल के सरदार थे। और इनकी माता का नाम जो है वो त्रिशला होता है, जो कि लिच्छवी राजा चेटक की सिस्टर होती हैं। जो महावीर होते हैं इनका आ, इनकी वाइफ का नाम जो होता है वो यशोदा होता है। महावीर जो है जब थर्टी इयर्स के होते हैं तो ये गृह त्याग कर देते हैं और बारह वर्ष की तपस्या के बाद, कितने वर्ष की तपस्या के बाद? बारह वर्ष की तपस्या के बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। और इनकी जो मृत्यु है वो 468 बीसी में होती है। 468 बीसी में जब ये 72 इयर्स के होते हैं। पावापुरी में इनकी मृत्यु होती है। कहाँ होती है? पावापुरी में, जो कि राजगीर में पड़ता है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर I hope आप लोगों को पता चल गया होगा। इसका आंसर होगा कुंडग्राम। और लुम्बिनी, लुम्बिनी जो है यहाँ पे किसका जन्म हुआ था? महात्मा बुद्ध का जन्म जो है वो लुम्बिनी में हुआ था। ओके, बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है Mahavir got enlightenment under a sal tree on the bank of the river. जो महावीर जो थे उनको ज्ञान की प्राप्ति किस आ, साल पेड़ के, के पास होती है, परंतु किस नदी के पास होती है? तो इसका आंसर होगा रिजुपालिका। रिजुपालिका नदी के किनारे जो है वो महावीर को ज्ञान की प्राप्ति होती है। और निरंजना यानी कि इसका इसका नाम फाल्गु भी है, इस नदी के किनारे जो है किसको ज्ञान की प्राप्ति होती है? बुद्ध की। बुद्ध को जो है वो निरंजना नदी के किनारे जो है ज्ञान की प्राप्ति होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the eleven disciple of Mahavir were called. जो महावीर के ग्यारह शिष्य थे वो क्या कहलाते हैं? इसका आंसर होगा गंधारा। गंधारा जो है वो उनके ग्यारह शिष्य हैं वो गंधारा कहलाते हैं। और ये श्वेतांबरा और दिगंबरा क्या है? श्वेतांबरा और दिगंबरा जो है वो जैन धर्म का जो जैन धर्म जो है वो बाद में दो पार्ट में बढ़ जाती है। पहला जो होता है वो श्वेतांबरा होता है और दूसरा जो होता है वो दिगंबरा होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which clan Buddha belong to. जो बुद्ध थे वो किस वंश से संबंधित थे? इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने से पहले हम बुद्ध के बारे में कुछ जान लेते हैं। जो बुद्ध जो थे उनका जो जन्म होता है वो 563 बीसी में होता है। कहाँ पे होता है? लुम्बिनी में होता है। कपिल वस्तु के लुम्बिनी में जो है वो बुद्ध का जन्म 563 बीसी में होता है। इनके जो पिता थे, इनके पिता का नाम था शुद्धोधन। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और माता का जो नाम था इनके मायावती था। लेकिन जो बुद्ध का जन्म होता है उसके सात दिन बाद ही इनकी माता का जो होता है मृत्यु हो जाता है। और इनका पालन पोषण कौन करता है? प्रजापति गौतमी जो है इनका पालन पोषण करती है, जो कि इनकी सौतेली माँ होती है। और बुद्ध जो होते हैं उनकी वाइफ का नाम जो होता है वो यशोधरा होता है। क्या नाम होता है? यशोधरा इनकी वाइफ का नाम होता है। बुद्ध जब 29 इयर्स के होते हैं तो ये घर को छोड़ देते हैं और इनकी मृत्यु जो होती है वो 80 वर्ष में हो जाती है 483 बीसी में। कहाँ पे होती है? कुशीनारा में होती है, जो कि कुशीनारा जो उत्तर प्रदेश के उत्तर प्रदेश में कुशीनारा पड़ता है। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा? ज्ञात्रिक। जो बुद्ध थे इनका संबंध जो है वो ज्ञात्रिक वंश से था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है which sect of Jain remains naked. तो पहले तो हमको ये बता चुके हैं आपको पहले कि जो जैन थे वो दो दो संप्रदाय में बटे थे, श्वेतांबर और दिगंबर। तो क्वेश्चन है कि जैन किस संप्रदाय के जो जैन थे वो नग्न रहते थे? इसका आंसर होगा दिगंबर। दिगंबर जो थे वो वस्त्र नहीं पहनते थे और श्वेतांबर जो थे वे वाइट कलर का जो है क्लॉथ्स पहनते थे। हीनयान और महायान जो है वो बौद्ध बौद्ध के जो बौद्ध जो है बौद्ध धर्म का पार्ट है। बौद्ध जो है वो दो पार्टों में बढ़ जाता है, जो चौथी बौद्ध संगीति होती है उसके बाद। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the mother of Mahavir was. Mahavir की माँ क्या थी, कौन थी? अभी अभी बताया मैंने, इसका आंसर होगा त्रिशला। त्रिशला जो थी वो महावीर की माँ थी। यशोदा कौन थी? महावीर की वाइफ का नाम यशोदा था और यशोधरा किसकी वाइफ का नाम था? महात्मा बुद्ध के। और प्रजापति गौतमी जो थी इनकी सौतेली माँ थी, बुद्ध की सौतेली माँ थी।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है when did Buddha was born. जो बुद्ध थे उनका जन्म कब हुआ था? तो बुद्ध का जन्म अभी बताया था मैंने, इसका भी आंसर। इनका जन्म जो है वो 563 बीसी में होता है। कहाँ होता है? कपिल वस्तु के लुम्बिनी में होता है। और इनकी मृत्यु कब होती है? इनकी मृत्यु जो होती है वो कब होती है? इनकी मृत्यु 483 बीसी में होती है। ये आपके 483 में कुशीनारा में जो होती है, जो कि उत्तर प्रदेश के देवरिया जिला में पड़ता है। और 540 में क्या होता है? 540 बीसी में जो है वो महावीर का जो है वो जन्म होता है, महावीर का जन्म होता है। और 468 में महावीर की मृत्यु होती है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, भगवान बुद्ध द्वारा गृह त्यागने की घटना को क्या कहा जाता है? तो इसको बोलते हैं फ्रेंड, जो गृह त्याग करते हैं उसको बोलते हैं महाभिनिष्क्रमण। ठीक है, उनके गृह त्यागने का जो ये होता है उसको महाभिनिष्क्रमण बोलते हैं। इसका आंसर है महाभिनिष्क्रमण। और महापरिनिर्वाण, जो उनकी मृत्यु होती है उसको महापरिनिर्वाण बोला जाता है। और धर्म चक्र प्रवर्तन, जो बौद्ध जो अपना पहला उपदेश देते हैं तो बौद्ध ग्रंथ, सॉरी बुद्ध जो अपना पहला उपदेश देते हैं तो बौद्ध ग्रंथों में उसे धर्म चक्र प्रवर्तन बोला गया है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the childhood name of Mahavir. Mahavir का बचपन का नाम क्या था? तो पहले हम एक एक ऑप्शंस को देख लेते हैं। सिद्धार्थ, सिद्धार्थ जो था वो बुद्ध, बुद्ध जो थे बुद्ध के बचपन का नाम था। और राहुल जो है वो बुद्ध के पुत्र थे। वर्धमान जो है वो महावीर का बचपन का नाम था। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा वर्धमान। हमारा अगला क्वेश्चन है who founded the Vikramshila university. जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना किसने की थी? इसका आंसर क्या होगा? धर्मपाल। धर्मपाल ने जो है वो विक्रमशाला जो विश्वविद्यालय था उसका स्थापना किया था। अगला क्वेश्चन है who was the first teacher of Buddha. जो बुद्ध थे उनके पहले शिक्षक कौन थे? इसका आंसर क्या है? आलार कलाम जो थे वो बुद्ध के पहले शिक्षक थे। और आलार कलाम के बाद जो उनके शिक्षक होते हैं वो रुद्रकराम बुद्ध होते हैं। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what was the symbol of birth of Buddha. जो बुद्ध जो थे उनके जन्म का क्या प्रतीक था? तो एक एक ऑप्शंस को हम देख लेते हैं। घोड़ा जो था इनके, घोड़ा जो था वो गृह गृह त्याग का जो है वो सिंबल जो होता है वो घोड़ा होता है गृह त्याग का। और स्तूप जो होता है वो इनकी मृत्यु का, मृत्यु का जो सिंबल था, इनकी जो मृत्यु होती है उसका सिंबल स्तूप था। पीपल वृक्ष जो था, इनको जो ज्ञान की प्राप्ति होती है उसका सिंबल जो था वो पीपल वृक्ष था। और कमल और सांड जो था वो उनके जन्म का प्रतीक था। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है कमल एवं सांड। फ्रेंड्स, आप बताएंगे कि जो बुद्ध थे उनके घोड़ा का नाम क्या था? तब तक हम अपने अगले क्वेश्चन को देखते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है जैन धर्म के त्रिरत्न कौन थे? थ्री ज्वेल्स कौन थे?
इस, इसका आंसर होगा इनमें से सभी। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण, ये तीनों जो थे वो त्रिरत्न थे जैन धर्म के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did the fourth Buddhist council take place? जो चौथी बौद्ध परिषद होती है वो कहाँ आयोजित की गई थी? तो एक एक करके हम सारे बौद्ध परिषद को देख लेते हैं। पहली जो बौद्ध परिषद थी यानी कि संगीति, वो जो थी कहाँ पे आयोजित की गई थी? राजगृह में। कब की गई थी? 483 बीसी में किया गया था। किसके द्वारा किया गया था? महाकश्यप के द्वारा। महाकश्यप के द्वारा किया गया था। और किसके शासनकाल में किया गया था? अजातशत्रु के शासन काल में किया गया था। दूसरी जो बौद्ध संगीति होती है वो 383 बीसी में किया गया था। कहाँ पे किया गया था? वैशाली में किया गया था। और किसकी अध्यक्षता में किया गया था? सबाकामी की अध्यक्षता में। और शासनकाल किसका था? कालाशोक का। कालाशोक का शासनकाल था। जो आपकी तीसरी बौद्ध संगीति होती है वो पाटलिपुत्र में होता है। 200, इसका बहुत जगह आंसर 250 भी मिलेगा आपको, 255 भी मिलेगा, तो आप जो देख लेंगे अप्रॉक्स करके इसके बीच में डाल देंगे। और जो ये होती है किसकी अध्यक्षता में होती है? मोगलीपुत्र के अध्यक्षता में होती है। और किसके शासनकाल में होती है? अशोक के शासनकाल में। और जो चौथी जो बौद्ध संगीति होती है वो कुंडलवन में होती है 98 एडी में। किसके शासनकाल में? कनिष्क के शासनकाल में। और इसकी अध्यक्षता कौन करता है? वसुमित्र और अश्वघोष। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध ये बौद्ध धर्म ग्रंथ मिलिंद पन्हा में किस व्यक्तित्व का उल्लेख मिलता है? तो इसका आंसर होगा नागसेन। नागसेन का उल्लेख जो होता है बौद्ध धर्म ग्रंथ मिलिंद पन्हा में मिलता है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, what were the three jewels of Buddhism? Buddhism जो बुद्ध जो थे, सॉरी बौद्ध धर्म का जो है वो त्रिरत्न कौन कौन है? इसका भी आंसर होगा इनमें से सभी। बुद्ध, धम्म और संघ जो है वो तीनों जो है वो बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं। आप एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि क्वेश्चन में आपसे ऐसे भी जैसे कि चार ऑप्शन दे दिया रहेगा और इसमें से ये भी पूछ सकता है कि इनमें से कौन जो है बौद्ध धर्म के जो त्रिरत्न नहीं है। ओके, तो आप इसको एलिमिनेट कर लेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Buddha got enlightenment at the age of, जो गौतम बुद्ध थे उनको कितनी वर्ष की आयु में ज्ञान प्राप्त होती है? तो इसका आंसर होगा थर्टी फाइव ईयर्स। तीस वर्ष की आयु में जो है ये, सॉरी उनतीस वर्ष की आयु में जो है ये घर को त्याग देते हैं और उसके बाद छः साल बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है थर्टी फाइव ईयर्स में। और जो महावीर थे वो तीस वर्ष की आयु में जो है घर को छोड़ते हैं और बारह साल बाद इनको ज्ञान की प्राप्ति होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which language did Buddha give his sermon? Buddha जो थे वो अपना उपदेश किस भाषा में देते थे? तो इसका आंसर होगा पाली। बुद्ध जो थे वो पाली भाषा में अपना उपदेश दिया करते थे और जो महावीर थे वो प्राकृत, प्राकृत भाषा में अपना उपदेश दिया करते थे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did Buddha give most sermons? Buddha ने अपना सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिया?
सारनाथ जो है फ्रेंड, सारनाथ में जो है बुद्ध ने अपना पहला उपदेश दिया था, जिसको जो बौद्ध ग्रंथों में है धर्म चक्र प्रवर्तन बोला गया है। और सबसे अधिक जो उपदेश बुद्ध ने दिया है वो श्रावस्ती में दिया है। श्रावस्ती जो है वो आपके कौशल जनपद की राजधानी है। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Which of the following king was the disciple of Buddha? जो निम्नलिखित में से कौन से राजा जो है बुद्ध के शिष्य थे? तो अजातशत्रु, खारवेल, चंद्रगुप्त मौर्य और अमोघवर्ष, ये जो चारों थे वो जैन धर्म को मानते थे, लेकिन अजातशत्रु जो थे वो जैन धर्म के साथ साथ बौद्ध धर्म को भी मानते थे। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा अजातशत्रु। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है the first Jainism council was held in, जो पहली जो जैन संगीति थी वो कब आयोजित की गई थी? तो इसका आंसर क्या हो सकता है? 300 बीसी। 300 बीसी में जो है पहली जैन संगीत सॉरी जैन संगीति आयोजित की गई थी। और जो दूसरी जो थी, दूसरी कब की गई थी? 512 एडी में। दो ही जैन संगीति हुई थी। पहली जो थी वो 300 बीसी में हुई थी, जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में हुआ था पाटलिपुत्रा में। और जो दूसरी हुई थी वो 512 में हुई थी, वल, वल्लभी में हुई थी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञान के बोध होने के बाद महावीर क्या कहलाएं? यहाँ पे क्या होगा? ओके, तो इसका आंसर होगा इनमें से सभी। जब उनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई थी महावीर, तो उनको जीन भी बोला जाता था, निर्ग्रंथ भी बोला जाता था और अरहत भी बोला जाता था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खजुराहो मंदिर का संबंध किस धर्म से है? इसका आंसर क्या हो सकता है? इसका आंसर होगा जैन। जैन धर्म से जो है खजुराहो मंदिर का जो है संबंध है। और खजुराहो मंदिर जो है वो चंदेल शासकों द्वारा बनवाई गई थी। किसके द्वारा? चंदेल शासकों द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन जो बौद्ध साहित्य है वो कौन सा है? Which is the oldest Buddhist literature? इसका आंसर होगा त्रिपिटक। त्रिपिटक जो है वो बौद्ध साहित्य का सबसे प्राचीन जो है वो साहित्य है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mathura art is related with which religion? Mathura कला का संबंध किस धर्म से है? इसका आंसर क्या हो सकता है? इसका आंसर होगा जैन। जैन धर्म से जो है वो मथुरा कला का संबंध है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following is not included in the eight fold path of Buddhism? जो अष्टांगिक मार्ग थे बौद्ध के, उसमें इनमें से कौन शामिल नहीं है? तो अष्टांगिक मार्ग में क्या क्या थे? सम्यक दृष्टि, ओके, सं, सम्यक संकल्प, सम्यक वाणी, सम्यक क्रमांत, सम्यक आजीव, सम्यक व्यायाम, सम्यक स्मृति सम्यक समाधि, ये जो थे अष्टांगिक मार्ग थे बौद्ध के। तो इसमें पूछ रहा है कि इसमें कौन शामिल नहीं थे, तो सम्यक वाणी भी था, सम्यक संकल्प भी था, सम्यक कर्मांत भी था, सम्यक इच्छा नहीं था। तो इसका आंसर होगा सम्यक इच्छा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोमतेश्वर की मूर्ति की स्थापना कब हुई थी? जो गोमतेश्वर की मूर्ति थी उसकी स्थापना जो है वो कब की गई थी? 10वीं शताब्दी में की गई थी, श्रवण बेल गोला में किया गया था, कर्नाटका में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, the largest Buddhist monastery in India, Bharat का सबसे बड़ा बौद्ध मठ कौन सा है? इसका आंसर होगा तवांग मठ। तवांग मठ जो है वो भारत का सबसे बड़ा बौद्ध मठ है और ये कहाँ पड़ता है? अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, अरुणाचल प्रदेश में। फ्रेंड्स, आप कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि विश्व का सबसे बड़ा बौद्ध मठ कहाँ है। ओके, और हमारा सबसे अंतिम क्वेश्चन क्या है? The idea of renunciation came into mind of Buddha after seeing. जो गृह त्याग का जो भावना आता है बुद्ध के अंदर में, वो क्या देख कर आता है? आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ओके, हमारी वीडियो की एंडिंग यही होती है। Thank you.